नमस्कार दोस्तों सौगत आपका हमारी इस वीडियो में दोस्तों आपको पता यह होगा कि जो WhatsApp का बीटा वर्जन है वो सभी को यह प्रॉब्लम आ रही है कि वो ओपन नहीं हो रहा है मेरा भी WhatsApp बीटा था जब मैं इसे ओपन कर रहा हूं तो यह दिखा रहा है इस वर्जन आ बीटा वाला अनिंस्टाल करके सिंपल वाला WhatsApp इंस्टाल कर लिए उसका बीटा वर्जन लीव भी कर दिया उसके बाद में भी मुझे यह प्रॉब्लम आ रही है हो सकता है आपको भी आ रही हो तो लास्त तक वीडियो को देखिए का आपको प्रॉपर सल्यूशन में बताऊ क्योंकि इसमें जो एप्स के वर्जन होता है वो थोड़े पुराने होते हैं और गोगल प्ले स्टोर के जाई का अगर हम इस पर जाते हैं गोगल प्ले स्टोर पे तो आप दिखोगे कि यहां पर अपडेट का कोई भी आप्शन आपको नहीं दिखा रहा है सीधे ओपन का बता रहा है और अगर आप ओपन पर क्लिक करते हो तो उसके बाद में आपके सामने वाटसाफ सेम वही कंडिशन आ रही है वाटसाफ ओपन नहीं हो रहा सेम प्रॉब्लम बार बार आ रही है तो इसका एक और सलूशन यह नीचे बता रहा है और डिवाइस देट इस 28 करता हूं और चीज करने की कोशिश करता हूं यहां से उपन हो रहा है हाँ अगर आपका यह औप्शन नहीं आता यहां से उपन नहीं होता तो आप सिंपली क्या करिए कि अपने फोन की सेटिंग्स में चले जाईए यह इवस्ट को लेंगे तो यहां पे आपको डिटन सब्सक्राइब निए अर्षेट इसे आपको आफ करने के बाद में आपको यह जो दिख रहा है तो यह जो दिख रहा है इसको आपको बैक कर लेना एक दिन दो दिन तीन इसके बैक करके तो इसको जब आप बैक कर देंगे तो उसके बाद में आप अपने वर्टसप को ओपन करेंगे तो वर्टसप आपका ओपन हो जाएगा लेकिन अगर यह फाइनल स्लूशन नहीं है अगर फिर भी आपके फोन में प्राब्लम आती है तो आपको क्या करना है यह आपको वेट करना है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने हैं वीडियो को लाइक करने क्योंकि बहुत ही जल्त इसके सलूशन वाली वीडियो में लाने वाला हम क्योंकि अभी तक पूरी तरह यह मेरा भी सॉल्व नहीं हुआ है